नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Government Exam Study में। दोस्तों, जैसा कि पूर्व में हम इस चैनल पर UPSSSC Lower PCS के अभ्यास सेट लगा रहे हैं, तो उन्हीं अभ्यास सेटों में यह भाग चार है। दोस्तों, बाकी की तीन वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल के वीडियोस की लिस्ट में जाइए और देखिए। दोस्तों, अगर अभी भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो कृपया लाल बटन दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आने वाले समय में आपकी कोई भी वीडियोस मिस ना हो। तो दोस्तों, आइए 10 क्वेश्चंस के इस प्रैक्टिस सेट को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की? ऑप्शन है दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन रॉय, महादेव गोविंद रानाडे या स्वामी विवेकानंद। दोस्तों, आप साथ ही साथ अपने आंसर्स नोट करते चलें और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि हम आपको सारे आंसर्स बताएं और उनके एक्सप्लेनेशन को भी दें। दोस्तों, अगर आप अपने आंसर्स नोट करते चलेंगे तो आपको भी अंदाज़ा लगेगा कि आपकी तैयारी कैसी है। यह UPSSSC Lower PCS के आए हुए प्रश्न हैं तथा कुछ प्रश्न हमें हमने इसमें ऐसे डाले हैं जो आ सकते हैं। तो दोस्तों, अपने आंसर्स कृपया नोट करते हुए चलें। अगला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास सी आर दास ने किस पार्टी का गठन किया? ऑप्शंस हैं Hindustan Socialist Republican Party, Swaraj Party, Indian Republican Party या इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्त आयोग का उल्लेख है? अनुच्छेद 280, अनुच्छेद 282, अनुच्छेद 285 या अनुच्छेद 275। दोस्तों, अगला प्रश्न है, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस हैं सच्चिदानंद सिन्हा, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। दोस्तों, अगला प्रश्न है, बौद्ध साहित्य अंगुत्तर निकाय में उल्लेखित 16 महाजनपदों में से कौन सा महाजनपद दक्षिण भारत में स्थित था? ऑप्शंस हैं कंबोज, अस्मक, मल्ल या मत्स्य। दोस्तों, छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे महात्मा गांधी ने अपना राजनीतिक गुरु माना? ऑप्शंस हैं श्यामजी कृष्ण मौर्य, मदन मोहन मालवीय, महादेव गोविंद रानाडे या गोपाल कृष्ण गोखले। दोस्तों देखिए, अगर आप ऑप्शंस अपने आंसर्स नोट करते नहीं चल पा रहे हैं, अगर आपको वीडियो तेज़ लग रही है तो कृपया वीडियो को पॉज करके अपने आंसर्स नोट कर लें, लेकिन आप आंसर्स को ज़रूर नोट करें ताकि आपकी प्रैक्टिस का जो आप आपकी तैयारी का जो लेवल है वो आपको पता चलता रहे। दोस्तों, सातवां प्रश्न है, 40 गुलाम सरदारों का गुट तुर्काने चहलगामी की स्थापना किस शासक ने की थी? आपके ऑप्शंस हैं रजिया सुल्तान, बलबन, गयासुद्दीन बलबन, इल्तुतमिश या कुतुबुद्दीन ऐबक।
दोस्तों, अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के समस्त राज्यों में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? ऑप्शंस हैं प्रथम, द्वितीय, तृतीय या चतुर्थ। अगला प्रश्न है, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन किस स्थान पर हुआ था? राजगृह, कुंडलवन कश्मीर, पाटलिपुत्र या वैशाली? दोस्तों, अंतिम प्रश्न है, साखी, सबद और रमैनी किसकी प्रमुख कृति है? सूरदास, नामदास, छीत स्वामी या कबीरदास? दोस्तों, उम्मीद है कि आपने सारे आंसर्स नोट कर लिए होंगे। तो हम सही आंसर्स जानते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न का उत्तर है दयानंद सरस्वती। दोस्तों, सत्यार्थ प्रकाश की रचना दयानंद सरस्वती द्वारा की गई थी। स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 ईस्वी में आर्य समाज की स्थापना भी की थी और इन्हें हम भारत का मार्टिन लूथर किंग भी कहते हैं। दोस्तों, अगला प्रश्न है जिसका उत्तर है स्वराज पार्टी। दोस्तों, असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद मोतीलाल नेहरू एवं सी आर दास ने वर्ष 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किया। सी आर दास इसके अध्यक्ष तथा मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। दोस्तों, तीसरे प्रश्न का उत्तर है वित्त आयोग अनुच्छेद 280 में बताया गया है। वित्त आयोग के गठन की बात संविधान के अनुच्छेद 280 में की गई है। राष्ट्रपति द्वारा प्रत्येक पाँच वर्ष पर वित्त आयोग का गठन किया जाता है। दोस्तों, चौथे प्रश्न का उत्तर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया गया, जबकि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि इसमें ऑप्शंस में थे, सच्चिदानंद सिन्हा को 9 दिसंबर 1946 में बनाया गया था। दोस्तों, पांचवें प्रश्न का उत्तर है अस्मक। दोस्तों, प्रसिद्ध बौद्ध बौद्ध साहित्य जो है अंगुत्तर निकाय एवं जैन साहित्य भगवती सूत्र में 16 महाजनपदों का उल्लेख है। अस्मक दक्षिण भारत में उपस्थित एकमात्र महाजनपद था, जबकि कंबोज ये था पाकिस्तान में, चेदी वर्तमान बुंदेलखंड में, मत्स्य जो है वो राजस्थान में, और जो मल्ल महा महाजनपद है वो गोरखपुर के आसपास उत्तर प्रदेश में था। दोस्तों, अगले प्रश्न का उत्तर है गोपाल कृष्ण गोखले। दोस्तों, भारत आगमन के बाद महात्मा गांधी ने गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु बनाया। ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी को केसरे हिंद की उपाधि प्रदान की थी। दोस्तों, गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी जी के गुरु थे और इसी प्रश्न में ऑप्शन था महादेव गोविंद रानाडे। दोस्तों, रानाडे जी गोपाल कृष्ण गोखले जी के गुरु थे। दोस्तों, अगला प्रश्न, तुर्काने चहलगामी की स्थापना दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इल्तुतमिश द्वारा किया गया था। इल्तुतमिश दिल्ली का प्रथम वैधानिक सुल्तान था जिसे सुल्तान के पद की स्वीकृति खलीफा से प्राप्त हुई थी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश का स्थान क्षेत्रफल के क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का स्थान पूछा गया था। तो दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के समस्त राज्यों में उत्तर प्रदेश का राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बाद चौथा स्थान है। इसका क्षेत्रफल लगभग दो दशमलव चार लाख वर्ग किलोमीटर है। दोस्तों, अगला प्रश्न है जिसका उत्तर है कुंडलवन कश्मीर। दोस्तों, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कनिष्क के शासनकाल में कुंडलवन में हुआ था। इसे संगीति की अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी। राजगृह, वैशाली और पाटलिपुत्र में क्रमशः प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय बौद्ध संगीतियां आयोजित हुई थीं। दोस्तों, दसवां और आखिरी प्रश्न जिसका उत्तर है कबीरदास। दोस्तों, साखी, सबद और रमैनी कबीरदास की प्रमुख कृतियां हैं। कबीरदास जी का जन्म वाराणसी में, जबकि मृत्यु मगहर यानी संत कबीर नगर, जिसे हम खलीलाबाद भी कहते हैं, वहां पर हुई थी। तो दोस्तों, इस तरह आपके दस प्रश्न तैयार हो चुके हैं। दोस्तों, इसी तरह इस चैनल के साथ बने रहें ताकि आपको हम इसी तरह की वीडियोस और बनाकर देते रहें। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।